हेलो गाइज आज हम डिसकस करने वाले हैं पास्ट कंटिन्यूस टेंस को तो थोड़ा सा देखना अगर आपके दिमाग में इस से लेटेड कोई भी अगर डाउट है तो देखेगा पास्ट कंटिन्यूस टेंस के बारे में जब भी हम बात करते हैं पास्ट कंटिन्यूस बोला के बारे में बात करें कि कौन से प्रोनाउन के साथ में कौन से वोज लगेगा या फिर कौन से प्रोनाउन के साथ में वर लगेगा तब देखिएगा आई, ही, सी और इट इनके साथ में लग जाएगा वोज और अगर यू, वी, दे ये प्रोनाउन आपका सब्जेक्ट हूँ तो इनके साथ में लग जाएगा वर इसके अलावा अगर अपने नाउन की बारे में बात करें तो नाउन अगर हमारी सिंगलर है तो फिर उसके साथ में वोज लग जाना है अगर वो नाउन हमारी अनकाउंटेबल है तो अनकाउंटेबल नाउन के साथ में भी क्या लग जाना है वोज लग जाना है और अगर हमारी noun है वो plural है तो फिर उसके साथ में क्या लग जाएगा वर लग जाएगा यहां इससे later कई बार पुछा जाता है कि आई के साथ में क्या लगेगा तो आई के साथ में past continuous के अंदर वोज लगेगा वो spourcing वाले sentence होते हैं imaginary वाले sentence होते हैं hypothetical situation वाले sentence होते हैं चिनमा आई के साथ में वर लगता है उसमें केवल आई के साथ में नहीं बाकी सभी के साथ में वर ही लगता है अब देखिएगा यहां पर अपने इसको और अगर जादा समझे तो इसके कुछे की usage है तो usage को देख लेते हैं तब देखिएगा सबसे पहले usage की अगर मैं बात कुरूँ तो कुछे की इसकी adverbs होती हैं जैसे की at that time है या फिर at that moment है moment या फिर in those days in those days या फिर then है etc इनके साथ मैं यह adverbs हमें यह बताती हैं कि इसमें कौन सा tense आएगा या कौन से time के साथ में यह चीजी चल रही है जैसे मैं यह यह बात करूँ कि at that time at that time he was he was playing cricket he was playing cricket with his friends तो इस sentence के अंदर क्या है यहां पर add that time आ गया और add that time है फिर उसके बाद में आपका subject ही है अगर ही हो तो आप वोज के साथ में जाओगे और जो man वरब है इसकी फैस्ट फोर्म के साथ में क्या add कर दिया ing add कर दिया इसके अलावा अगर अपने बात करें दूसरे usage की जो की बहुत जादा important है तो वो है simultaneous action से related इसको अपने थोड़ा सा अलग से देख लेते हैं simultaneous action को simultaneous action पहले चीज तो इसका मतलब क्या होता है simultaneous action बोला किसको जाता है तो simultaneous action का मतलब होता है कि कोई भी चीज जो एकदम बिल्कुल same time के अंदर अगर हो रही हो ना दो action हो रही है और वो एक ही time पे अगर हो रही है तो उनको simultaneous action बोला जाता है तब देखिएगा यहां पे जैसे की इनके साथ में जैसे एक अपने पास्वार टाइम का डाइग्राम बना लेते हैं अपने यह हमारा time है और यहां यह पास्ट है यह अब के बारे में बात हो रही है और यह आगे आने वाला जो time होगा वो आपका future हो गया अब माली जी यहां कोई action हो रही है यहां से लेकिए यहां तक यह action हो रही है इसके साथ में एक action ओर हो रही है वो दूसरी action हो रही है यह दुन्नों एक दूसरी के parallel चलेंगी parallel का मतलब एक साथ में चलेंगी और जब एक साथ में चलेंगी ना तब इनको अपने यहां पर connect कर देंगे simultaneous action को connect कर देते हैं अपने when, while या फिर एज से इनसे connect कर देते हैं जैसे देखिएगा I was teaching while he was watching TV मैं पढ़ा रहा था और वो TV देख रहा था देखिएगा यहाँ पर यह एक तो subject यह है और एक subject यह है अब यह काम कर रहा है यह भी उसी time काम कर रहा है और यह भी उसी time काम कर रहा है दुन्नों काम कर रहे हैं दुन्नों दो action कर रहे हैं और वो same time में हो रही है कि नहीं, हो रही है, यह आई यहां पे काम कर रहा है, और ही है, वो अपना काम यहां पे कर रहा है. और दुनों एक ही time पे काम कर रहे हैं, और इनको connect कर दिया हमने किस से? While से. तो दुनों तरफ इसके past continuous हो सकता है, एक तरफ past simple, दूसरी तरफ past continuous हो सकता है या फिर दुन्नों तरफ भी past simple हो सकता है इस परकार की simultaneous action वाले sentence के अंदर जैसे रेखिएगा When I When I Entered the room Entered the room He was watching TV वो TV देख रहा था तो यहाँ पर देखिएगा यह past simple है आई के साथ मैं यहाँ पर आपने past form लगा रखी है और यहाँ देखिएगा past continuous इसका मतलब क्या हुआ कि यह TV उस कमरे के अंदर पहले से देख रहा था और यह इस कमरे के अंदर अब enter हुआ है तो यहाँ पर एक तरफ past simple और एक तरफ past continuous भी आ सकता है इस परकार या फिर मैं यूँ बात करूँ कि जब मैंने दरवाजा खट-कट आया तो उसने दरवाजा खोला तो यहाँ पर देखिएगा यह चीज past simple में है यहाँ एक बार फिर past simple है दोनों तरफ past simple भी हो सकता है तो यह यहाँ पर दोनों तरफ past simple हो सकता है दोनों तरफ past continuous हो सकता है एक तरफ past simple और एक तरफ past continuous हो सकता है किन में simultaneous action में simultaneous action का मतलब एक ही time पे दो action हुई और दोनों एक ही time पे हुई पैरलल हुई तो उसको अपने simultaneous action बोलते हैं जैसे देखिएगा इनके साथ मैं अगर डेली रूटेन से इलेटेड बात करें तो present भी आ सकता है जैसे my phone always rings when I'm having a bath मत जब पी नाने जाता हूँ ना तो मेरा phone बजना शुरू हो जाता है यह यहाँ पर speaker यह कह रहा है कि यह चीज इसके साथ में डेली हो रही है मतलब डेली बैसिस पे हो रही है यहाँ time है वो time importance नहीं रख रहा है क्योंकि always आ गया यह पूरे time को ही cover कर रहा है मतलब यह यह यूँ बता रहा है जैसे कि अब तक यह होता आया है इसके साथ में तो यहाँ पर इसके साथ में अपने present simple भी लगा सकते हैं देखेगा यहाँ पर अब आपके दिमाग में एक question उठ रहा होगा इसको देखके कि यहाँ पर having कैसे आ गया यानि have जो है वो तो non progressive हुआ वो होती है इसके साथ ing कैसे लग गया तब बता देता हूँ कि have जब position सू करे मतलब कोई अधिकार अपना उस आगे वाली चीज के उपर दिखाए तब have के साथ में अपने ing एड नहीं करेंगे तो उस समय वो non progressive होती है otherwise अगर have के आगे कोई dverbal noun आजाई यानि कोई ऐसी noun जो वाब से फॉम हो सकती है तो उसके साथ में अपने ing have के साथ में उस समय लगा सकते है मेरा कहने का मतलब इतना अक्सा ही है कि have के साथ में या जीतनी भी position वाली वाब है उनमें से have के साथ में अगर have वहाँ पे position सो नहीं कर रही है कुछ और उसका meaning निकल क्या रहा है तो उसके साथ ing आराम से लग सकता है जैसा कि इस sentence के अंदर लग रहा है तो I hope कि आपके ये सारी चीजें अच्छी तरीके से समझमा आ गई होंगी ये बस एक कुछे की usage थे past continuous के Thanks for watching this video